नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आखिर सरकारी नौकरी की तैयारी कब तक करनी चाहिए और उसके साथ में कोई पार्ट टाइम जॉब हमें करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे चैनल पर समय-समय पर सर्वे कराते रहते हैं हम स्टूडेंट को लेकर। तो एक सर्वे कराया गया था, उसमें ये पूछा गया था कि क्या आप नौकरी की तैयारी के साथ कुछ और भी करते हैं। तो 45% लोग तो इसके अंदर ऐसे हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं इस समय। तो दोस्तों, ये सिर्फ तैयारी करना ऐसे ही लोग अफोर्ड कर पाते हैं जिनका फाइनेंशियल बैकग्राउंड थोड़ा बहुत ठीक होता है, आर्थिक स्थिति ठीक है। अदरवाइज़ होता क्या है दोस्तों, अगर आपकी फाइनेंशियल स्थिति ठीक नहीं है तो कुछ ना कुछ जो है आपको करना ही पड़ता है, जिससे कि आपका खर्चा, आपके घर परिवार का खर्चा चल सके। ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है दोस्तों, ठीक है। तो जो लोग इस समय सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो अभी तो ठीक है दोस्तों, मान लीजिए आप छः महीने हो गए या एक साल हो गया, मगर एक समय के बाद आपको भी लगने लगेगा कि क्या हमें साथ में कुछ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अगर मैं आप लोगों से बिल्कुल स्पष्ट शब्दों में कहूँ तो अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी आपने स्टार्ट की है या कर रहे हैं तो कम से कम एक साल, वन ईयर आपको फुल डेडिकेशन के साथ देना चाहिए सिर्फ और सिर्फ स्टडी पर, जिससे कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएं, कुछ डाउट हो वो क्लियर हो जाए, हर चीज़ मतलब, क्योंकि सरकारी नौकरी की तैयारी का जो पैटर्न है दोस्तों वो अलग है, हर एग्ज़ाम का अलग होता है। यहाँ पर मैं दोस्तों बहुत बड़े एग्ज़ाम की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं छोटे-मोटे एग्ज़ाम की बात कर रहा हूँ जो वन डे के एग्ज़ाम होते हैं, ठीक है। अब कई लोग हैं जो स्नातक के साथ तैयारी कर रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है कि साथ-साथ आपका स्नातक भी हो रहा है, और ऐसे लोग अवेयर हैं, सात परसेंट लोग ही हैं, मगर अवेयर तो हैं कम से कम, तो ये चीज़ अच्छी है। मगर दोस्तों, जब हम बात करते हैं कि प्राइवेट नौकरी के साथ सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, और ऐसे लगभग बारह सौ लोग हैं जो हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं, तो दोस्तों कहीं ना कहीं मन में चाहत होती है हर पर्सन के कि भाई सरकारी नौकरी होनी चाहिए, क्योंकि उसमें नौकरी में आने के बाद भाई प्राइवेट जितना प्रेशर नहीं रहता है, आराम रहता है, उसकी अपेक्षा तुलनात्मक अगर हम करें तो। तो दोस्तों, प्राइवेट नौकरी के साथ क्या तैयारी की जा सकती है? बिल्कुल की जा सकती है, मैंने भी की थी, ठीक है। लगभग मैंने छः साल प्राइवेट में ही काम किया है, और प्राइवेट का मतलब एज ए कंप्यूटर ऑपरेटर मैंने काम किया था दोस्तों भारत संचार निगम लिमिटेड के अंदर। क्या नौकरी लगेगी प्राइवेट नौकरी के साथ करते हुए? तो ये डिपेंड करेगा आपके डेडिकेशन पर, और ये डिपेंड करेगा दोस्तों आपकी ज़रूरत पर। सरकारी नौकरी की तैयारी आपका शौक़ है या फिर ज़रूरत है? शौक़ है तो कोई गारंटी नहीं है कि लगेगी या नहीं लगेगी, मगर ज़रूरत है तो आप वो सारी हदें पार कर जाएंगे जिसमें <clears throat> आवश्यक होंगी जो भी नौकरी पाने के लिए।
फिर चाहे वो पूरी रात बैठकर स्टडी करना हो या फिर कुछ और हो, ठीक है। हर पर्सन की आवश्यकताएँ अलग होती हैं, कितनी नीड है आपको ये आप ही जानते हैं, ये कोई और नहीं जानता, ठीक है दोस्तों। तो ऐसा नहीं है, क्योंकि मैंने कई बार ऐसे देखे हैं लोग जो कि सिर्फ सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, दो साल हो गए, तीन साल हो गए, उसके बाद भी जॉब नहीं ले पा रहे हैं। और कई लोग ऐसे भी हैं जो कि साथ में प्राइवेट नौकरी भी कर रहे हैं और उसके साथ में भी उन्होंने नौकरी को पाया है, नौकरी की तैयारी की है। जैसे कि दोस्तों आपने अगर बड़े एग्ज़ाम की बात करें, आपने देखा ही होगा, अभी एक साल पहले की ही बात है जब पीसीएस का रिजल्ट आया था, तो एक सिपाही रैंक के भर्ती जो पुलिस कांस्टेबल थे, उन्होंने एसडीएम मतलब पीसीएस का एग्ज़ाम निकाला और एसडीएम की पोस्ट उन्हें मिली। तो क्या आपको तो पता है दोस्तों पुलिस की नौकरी में और कितना ज़्यादा वर्क प्रेशर होता है, उसके बाद भी निकाल ली। और कई लोग तो ऐसे हैं जो दो दो तीन तीन साल से उसी चीज़ के लिए डेडिकेटेडली सुबह शाम तैयारी कर रहे हैं, फिर भी नहीं कर पा रहे। क्यों? ये अलग-अलग, देखिए दोस्तों, देखने में इंसान एक जैसे होते हैं मगर उनका मेंटल लेवल हर किसी का अलग होता है, परिस्थितियाँ अलग होती हैं, तो एवरीबॉडी इज़ यूनिक, ठीक है। आप किसी से अपनी तुलना नहीं कर सकते, मगर अगर आपको ज़रूरत है तो आप चाहे नौकरी पे हों या ना हो, आप उसको ले लेंगे। दोस्तों मैंने लास्ट ऑप्शन रखा था एक, लास्ट ऑप्शन ये था कि समझ में नहीं आ रहा, नौकरी नहीं लगी तो क्या होगा। ये बहुत ही गंभीर समस्या है दोस्तों। शुरुआत में हमने शौक शौक में तैयारी तो स्टार्ट कर दी और फिर जैसे जैसे समय निकलता जाता है, तीन साल हो गए, चार साल हो गए, पाँच साल हो गए, फिर यही समझ में नहीं आता है कि अगर अब नहीं लगी तो क्या होगा। तो दोस्तों इस पे मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि देखिए दोस्तों, जो इस समय जो समय है वो आईटी का है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का है। आप देख रहे होंगे समय के अनुसार जो है ये चीज़ें बदल रही हैं। तो सर्वाइव करने के लिए कुछ ना कुछ पैसा तो चाहिए ही, कहाँ से आएगा वो पैसा? उसके लिए आपको कुछ काम करना पड़ेगा, कुछ स्किल्स लाने पड़ेंगे अपने अंदर। दोस्तों जिन लोगों का सिंपल ग्रेजुएशन है, जैसे मान लीजिए आपने बीए किया है, बीएससी किया है, बीकॉम किया है, कोई इसके साथ में कोई टेक्निकल डिग्री नहीं है, तो ऐसे में नौकरी पाना और बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, खासकर प्राइवेट में भी। मगर दोस्तों जैसे कि मैंने कहा कि ऑनलाइन का ज़माना है, तो अगर आप अपने अंदर कोई भी स्किल डेवलप कर लेते हैं तो आप घर बैठे भी ऑनलाइन पैसा कमा सकते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा फर्स्ट डे से आप कमा लेंगे, मगर धीरे-धीरे करके जो है आप कमाना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जो फाइनेंशियली इतने ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है कि वो इतना अफोर्ड कर पाएँ कि वो सिर्फ और सिर्फ दो तीन साल जो है पढ़ाई को दे पाएंगे। फिर भी मरी हालत में, यानी कि अगर आपने सरकारी नौकरी का ठान ही रखा है तो कम से कम दोस्तों एक साल, चाहे आपको मतलब अपना खर्चा कम करना पड़े या कुछ भी करना पड़े, एक साल तो आपको सिर्फ डेडिकेटेडली तैयारी को देना है। उसके बाद पढ़ाई के साथ साथ जो है आप कुछ ना कुछ जॉब कर सकते हैं। अब टेक्निकल स्किल में दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं, जैसे कि मान लीजिए एंड्रॉयड एप्लीकेशन है, एंड्रॉयड एप्लीकेशन का डेवलपमेंट होता है या फिर वेबसाइट बनाना होता है, वो सीख सकते हैं। अब वो कैसे सीख सकते हैं? यूट्यूब पे बहुत सारे तरीके हैं और इसके लिए कोई डिग्री की आवश्यकता नहीं है दोस्तों। आप चाहें सिंपल ग्रेजुएट भी हैं, उसके साथ भी अपने टेक्निकल स्किल को फ्री ऑफ कॉस्ट, क्योंकि यूट्यूब पे आपको क्या करना है, आपको वीडियो देखने हैं, कुछ भी चीज़ें सीख सकते हैं और फिर उसे इम्प्लीमेंट करके आप भी आगे अपने लिए रोज़गार बना सकते हैं। प्राइवेट में कहीं दूसरी जगह पर जाकर आप अगर काम कर रहे हैं आठ नौ दस घंटे, उसके साथ में दोस्तों पढ़ाई थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है करना, क्योंकि वहाँ पर जो नौकरी में आपके जो साथी होंगे वो ज़रूरी नहीं है कि सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे होंगे, ठीक है। तो धीरे-धीरे कहीं ना कहीं डिस्ट्रैक्शन आने लगता है, आप तैयारी से दूर जाने लगते हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आप ऐसे लोगों की संगति में रहें जो कि सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं। अदरवाइज़ अगर आप ऐसे लोगों की संगति में नहीं रहेंगे तो कहीं ना कहीं जो है आप पढ़ाई से दूर जाने लगेंगे। भले ही ऐसे लोगों से आप दिन में पंद्रह मिनट के लिए मिलें फिजिकली, मगर मिलें ज़रूर, क्योंकि ऐसे लोगों से मिलना आवश्यक है। ऐसे लोग जो है आपको पढ़ाई के लिए प्रेरित भी करेंगे और आपको भी लगेगा कि हाँ, आपके जैसे और भी लोग हैं जो कि तैयारी कर रहे हैं। और ये चीज़ जो मैंने कही है दोस्तों कि टेक्निकल स्किल कुछ ना कुछ डेवलप कीजिए, क्योंकि दोस्तों शुरुआत में अच्छा लगता है, मगर जैसे जैसे समय गुजरता जाता है ये चिंता खाने लगती है कि अब मेरा क्या होगा या सरकारी नौकरी मिलेगी भी या नहीं। अब जैसे कि दोस्तों कमेंट में नीलम सोनी जी हैं, इन्होंने ये कहा था कि मैं मन लगाकर पढ़ाई करता हूँ, लेकिन सर मैंने दुकान भी करता हूँ जिससे कि छोटी-मोटी इनकम भी हो जाती है। दोस्तों पढ़ाई अपनी जगह है, नौकरी अपनी जगह है, मगर हमें सर्वाइव करने के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर आना चाहिए। अच्छा हाँ, इसमें आलोक तिवारी जी ने एक बात और कही थी कि एक ऑप्शन और देना चाहिए था कि कम ग्रेड पे की सरकारी नौकरी पर करते हुए बड़े ग्रेड पे की तैयारी या डिज़ायर पोस्ट की तैयारी कर रहे हैं। हाँ, तो कई लोग हैं जो मान लीजिए एम टी एस पे हैं या फिर एल डी सी पे हैं, कम पोस्ट पे हैं, जो मतलब कम स्केल ग्रेड पे पे हैं और आगे के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो ऐसे लोगों का भी काफ़ी लोग हैं जिनका सिलेक्शन होता है, मेरी ही जान पहचान में है जिनका हुआ है। मगर दोस्तों सच बात बताऊं कि नौकरी में जाने के बाद जो है ना अपने आप को अपने दिमाग पे इतना कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता है। क्यों? क्योंकि जैसी ही आपकी नौकरी लगती है, आप गली मोहल्ले या अपने रिश्तेदारी में एकदम से बहुत बड़े इंसान बन जाते हैं कि आपने सरकारी नौकरी हासिल कर ली। इन सब चीज़ों को हजम कर पाना भी थोड़ा सा मुश्किल होता है। और जैसे कि नौकरी के बाद जो है दोस्तों कहीं ना कहीं आपके ऊपर शादी का भी प्रेशर आने लगता है कि शादी करनी है, एक दो साल तो नहीं आएगा मगर उसके बाद फिर नहीं रुका जाएगा। तो इन सब चीज़ों को मैनेज आप लोगों को ही करना है और ये सारी चीज़ें संभव हैं, की जा सकती हैं, बस आपकी आवश्यकता कितनी है, कितनी बड़ी आवश्यकता है, वो आपको नौकरी के लिए प्रेरित करती रहेगी और आपको आगे बढ़ाती रहेगी। ठीक है दोस्तों, इसी तरीके की और भी वीडियो आप लोगों के लिए समय-समय पर मैं लाता रहूँगा। और एक जानकारी और है कि अगर आप हमारे साथ मॉक टेस्ट की तैयारी करना चाहते हैं, जैसे जूनियर असिस्टेंट है या समीक्षा अधिकारी का एग्ज़ाम है, कोई भी ऐसा एग्ज़ाम जिसमें सामान्य ज्ञान पूछी जाती है, तो उसके लिए जो है आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। साढ़े आठ बजे डेली शाम को साढ़े आठ बजे मॉक टेस्ट कराए जाते हैं सामान्य ज्ञान के। ठीक है दोस्तों, साढ़े आठ बजे मैं लाइव आता हूँ और एक दिन पहले आपको बता दिया जाता है कि किस चीज़ का टेस्ट होने वाला है, हिस्ट्री होगी, पॉलिटी होगी, ज्योग्राफी होगी, ताकि आप उस हिसाब से कनेक्ट होके उस समय पर आएंगे तैयारी करने के बाद, और मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। और क्वेश्चन के बाद अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है तो वो भी आप पूछ सकते हैं। मान लीजिए किसी एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो उसके आंसर भी मैं लाइव कर दिया करूँगा लाइव क्लास के अंदर। ठीक है, तो यही जानकारी मुझे देनी थी। अगर कोई और क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं। और हाँ दोस्तों, जो भी लोग प्राइवेट नौकरी में हैं वो कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि प्राइवेट नौकरी आप किस डिपार्टमेंट में कर रहे हैं या फिर कहाँ कर रहे हैं, क्योंकि हो सकता है कि आपने कोई ऐसा डिपार्टमेंट चूज़ कर लिया हो जहाँ पर तैयारी कर पाना बहुत मुश्किल हो रहा हो। तो वो मैं आपको कमेंट सेक्शन में जब आप बताएंगे कि कहाँ आप प्राइवेट नौकरी करते हैं तो मैं बता पाऊँगा कि आप लोगों के लिए उपयुक्त है या फिर इसे चेंज करने की आवश्यकता है। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।